अस्सलाम वालेकुम दोस्तों and welcome to Cric Review show. आज के इस शो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि Pakistan vs West Indies का जो दूसरा T20i था वो पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज़ को सेवन रन से हरा दिया है। वैसे भी पाकिस्तान की बैटिंग परफॉर्मेंस कुछ अच्छी नहीं थी, सिर्फ रिजवान और बाबर आजम ने बस बहुत ही अच्छी पार्टनरशिप लगाई, लेकिन वो भी बहुत थोड़ी स्लो थी। रिजवान ने 46 रन्स बनाए 36 बॉल्स पर और बाबर आजम ने फिफ्टी रन्स बनाए 41 बॉल्स पर। और बाबर को आ, बाबर आजम को अपना थोड़ा स्ट्राइक रेट थोड़ा अप करना होगा, क्योंकि टी ट्वेंटी में इतना स्ट्राइक रेट सही नहीं रहेगा। वैसे भी इतना मैं बता दूं, पिच बहुत ही स्लो थी, विकेट बहुत स्लो थी, मतलब स्पिन भी बहुत हो रही थी बॉल और विकेट बहुत स्लो थी कि मतलब वन फिफ्टी रन्स की पिच थी, टू हंड्रेड की पिच थी नहीं वो। तो बाबर आजम के, का कहना था कि उनका माइंडसेट यही था कि 170 180 तक जाएं, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया क्योंकि पिच ही इतनी स्लो थी कि सिर्फ और सिर्फ 157 रन्स पाकिस्तान बना पाए। और मिडिल ऑर्डर की मैं बात करता हूँ कि मिडिल ऑर्डर आज भी फेल हो गया। सिर्फ मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम पे टीम चल रही होती है, सिर्फ मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम परफॉर्म करेंगे तभी रन आगे बढ़ेंगे। इन दोनों ने ही रन बनाए, फिर शर्जील ने ट्वेंटी रन, फिर फ़खर जमान ने फिफ्टीन और Muhammad Hafeez ने बॉलिंग परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी दिखाई। और मज़े की बात ये मैं बताऊं आपको, देखें Muhammad Hafeez ने वन विकेट ली सिक्स रन देकर फोर ओवर्स में, और मज़े की बात ये देखें उन्होंने रन्स भी सिक्स बनाए। ये देखें आप, सिक्स बॉल्स पे सिक्स रन्स बनाए उन्होंने और फिर वो आउट हो गए थे। और हसन अली ज़ीरो पर आउट हो गए थे और शादाब खान ने भी कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं किया, अब पाँच छः रन सबने ऐसे ही बनाए थे, बस दस पंद्रह बस ऐसे ही बनाए थे सबने। मिडिल ऑर्डर पूरी तरीके से फेल हो गया था और बॉलिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी स्पिनर्स की। आज उस्मान कादिर को और चांस देना चाहिए था, वरना रन्स उन्होंने ज़्यादा नहीं दिए थे। एक ओवर उनको सिर्फ कराया था और उन्होंने सिर्फ इलेवन रन दिए थे। आगे उनको दो, कम से कम तीन या फिर दो ओवर तो करवाने चाहिए थे उनसे, कम से कम कोई चांस तो देना उनको। जैसे शाहीन शाह आफरीदी ने टू ओवर्स में ट्वेंटी वन रन्स दिए तो उनको पूरे फोर ओवर्स दिए, हालांकि उन्होंने आखिर तक फोर्टी फोर रन्स बना दिए थे। और ये भी अच्छा किया उन्होंने कि आखिरी ओवर में उन्होंने बहुत अच्छा किया, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ को आखिरी ओवर में ट्वेंटी रन्स चाहिए थे सिक्स बॉल्स पर, तो फिर उसमें उन्होंने डिफेंड कर लिया था अच्छी तरीके से। बस सिर्फ एक फोर और एक सिक्स ही पड़ा था शायद, वो भी पूरा ने मारा था आखिरी दो बॉलों पर, यही हुआ था। बाकी सब आखिरी ओवर में बहुत अच्छी बॉलिंग थी शाहीन शाह अफरीदी की। और मोहम्मद वसीम तो डेब्यू के मैच से आज भी छा गए हैं, उन्होंने थ्री ओवर में थर्टी टू रन दिए। थोड़े बहुत एक्सपेंसिव तो उनको इकोनॉमी थोड़ी बहुत ठीक करनी होगी, उनकी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा थी, कम करनी होगी उनको। तो इस पर वो ज़्यादा वर्क करें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। कम से कम थ्री ओवर्स में ट्वेंटी ट्वेंटी टू रन निकालें ये तो भाई बहुत अच्छा हो जाएगा। और विकेट भी ली उन्होंने और भी इंपॉर्टेंट शिमरॉन हेटमायर की उन्होंने विकेट ली। और जैसा लग रहा था कि जो निकोलस पूरन है, लग रहा था कि वो शुरू में इतना टुक टुक कर रहे थे, लग रहा था वो अभी आउट हो जाएंगे। एटीन बॉल्स पे फिफ्टीन, इतने इतने टुक टुक स्लो खेल रहे थे और आखिर में वो फुल ऑन हो गए। मतलब इतना मारा, इतना धोए, छक्के चौके मारे, थ्री फोर फाइव सिक्सेस मारे आखिर में उन्होंने। और अगर वो नहीं मारते तो फिर वेस्ट इंडीज़ थोड़ा सा भी मैच में आ ही नहीं पाता। अगर वो जल्दी आउट हो जाते तो फिर मैं वेस्ट इंडीज़ नहीं आ पाता मैच में। मतलब 150 से भी ज़्यादा बहुत कम बने होते, 120, 130 बने होते, बस यहाँ तक पहुँच पाते वेस्ट इंडीज़। तो ओवरऑल बॉलिंग परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी पाकिस्तान की और Muhammad Hafeez ने तो कमाल ही कर दिया। Muhammad Hafeez now become the champion of spin bowler. ये तो लेफ्ट हैंडर्स को एक रन भी नहीं बनाने दे रहा था और एक तो Muhammad Hafeez ने एक मेडन भी कराया, एक मेडन भी कराया। वाह भाई, magnificent performance by Muhammad Hafeez. तो फिर इनके लिए बहुत ही बेस्ट विशेज होनी चाहिए। कमेंट में बताएं आपको Muhammad Hafeez अच्छे लगते हैं नहीं, आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और आपको मेरा रिव्यू कैसा लगा और वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़रूर अपने फैमिली रिलेटिव्स और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और ज़रूर अपने क्रिकेट शौकीन के साथ तो ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।